नमस्कार, Niti's Cooking में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कश्मीरी दम आलू। सर्दी के मौसम में इस तरह की जो रिच ग्रेवी वाली सब्ज़ी होती है ना, वो बहुत ही अच्छी लगती है। ये बनाएंगे हम बिल्कुल ढाबा स्टाइल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कश्मीरी दम आलू और एक नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। कश्मीरी दम आलू बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। ध्यान रहे कि आलू मीडियम साइज़ के होने चाहिए, छोटे नहीं होने चाहिए, बहुत बड़े भी नहीं होने चाहिए। और इनको केवल इतना उबालना है कि एक सीटी बस लगे, इससे ज़्यादा नहीं। थोड़े से टाइट रहने चाहिए, ट्वेंटी परसेंट के आसपास इनको उबालना है। अब इन आलूओं को उबालने के बाद अब इसके अंदर हम फॉक से इस तरह से होल्स बना लेंगे या नाइफ़ की हेल्प से। उबालने से पहले हमें ये प्रिक नहीं करना है, वरना इसमें पानी अंदर चला जाएगा ना, तो फिर क्या है, ग्रेवी अंदर तक नहीं जाएगी। ये होल्स इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि जब हम इसको ग्रेवी में डालेंगे ना, तो सारी फ्लेवर्स जो है ना ग्रेवी के, वो इसमें अंदर तक चले जाएंगे और सब्ज़ी हो जाएगी मज़ेदार। तो ये देखिए सारे मैंने प्रिक कर लिए हैं। अब मैं चढ़ा रही हूँ तेल गरम करने। ये मैंने बहुत अच्छे से सफिशेंट ऑयल लिया है और इसको मीडियम फ्लेम पे गरम करेंगे। तो ये सारे उबले हुए आलू जो मैंने प्रिक कर लिए हैं वो इसके अंदर मैं डाल लूँगी ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाएं। और इनको हमें इतना बढ़िया फ्राई करना है कि बाकी जो थोड़ी सी जो इसकी कुकिंग है, लगभग फिफ्टी परसेंट कुकिंग इसमें हो जाएगी और ये ऊपर से बढ़िया क्रिस्पी हो जाएंगे। बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे, इस तरह से घुमाते रहेंगे ताकि चारों तरफ से ये बढ़िया गोल्डन ब्राउन और एकदम क्रिस्पी हो जाएंगे। ये क्रिस्पी होने से क्या होता है फ्रेंड्स कि इसमें आलू के ऊपर एक लेयर सी बन जाती है जो बहुत ही बढ़िया लगती है जब हम इसको ग्रेवी में डालते हैं। इन आलूओं को हम मीडियम या हाई फ्लेम दोनों पर ही अच्छे से डीप फ्राई कर सकते हैं। देखिए कितने बढ़िया हो गए हैं ना क्रिस्पी, और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। जो हम जैसे आलू फ्राई करते हैं ना फ्रेंच फ्राइज वाली, वो वाली बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है। देखिए कितने क्रिस्पी हो गए हैं। तो इनको निकाल लेते हैं हम। आवाज़ सुनी ना आपने, कितने बढ़िया क्रिस्पी हो गए। तो आप ऐसे भी इनको खा सकते हैं। तो चलिए आलू फ्राई हो चुके हैं। अब हम ग्रेवी के लिए कुछ मसाले देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है फ्रेंड्स ये लगभग सात से आठ जो है मैंने लिए लौंग, सात आठ कली काली मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार सूखी लाल मिर्चें, आठ से दस लहसुन और एक चम्मच मैंने जीरा लिया और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है। इसके अलावा फ्रेंड्स मैंने एक कप लिए हैं प्याज, जिनको मैंने लंबाई में काटा है, और एक कप लिए हैं टमाटर बारीक कटे हुए, और आधा कप मैंने लिया है काजू ग्रेवी को थोड़ा सा रिच बनाने के लिए, और चार हरी मिर्चें ली हैं बारीक बारीक काटी हैं। अब मैं उसी कढ़ाई के अंदर एक सर्विंग स्पून भर के ऑयल ले रही हूँ और इसके अंदर हम डालेंगे सबसे पहले जीरा। जैसे ही जीरा थोड़ा सा तड़क जाए या थोड़ा सा भुन जाए, ब्राउन हो जाए, उसके बाद हम सभी चीज़ें एक साथ डाल देंगे इसके अंदर। और इनको हम ज़्यादा नहीं करेंगे, बहुत हल्का सा हमें इनको फ्राई करना है। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो सूखी लाल मिर्चों के बीज आप निकाल सकते हैं, हरी मिर्चें भी स्किप कर सकते हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसमें काजू। ये मैंने स्प्लिट काजू लिए हैं क्योंकि इनको ग्रेवी में बनाना है हमें, इसीलिए। और काजू हम बाद में डालेंगे, वरना क्या होता है काजू जल्दी जल जाते हैं। अब डाल लेते हैं प्याज इसके अंदर और इसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे, बस इतना कि हल्का सा इनका थोड़ा सा पिंक कलर हो जाए, थोड़े से ये सॉफ्ट से हो जाएं।
लगभग पाँच मिनट के आसपास लगते हैं और ये पिंक हो जाते हैं। देखिए हो गए हैं। तो अब डाल लेंगे इसमें हम टमाटर कटे हुए और साथ ही में ये कटी हुई हरी मिर्चें हैं। टमाटर आप जब भी डालिए जब प्याज थोड़े नरम पड़ जाएं, वरना प्याज की कुकिंग रुक जाएगी क्योंकि टमाटर मॉइस्चर छोड़ देता है। बस अब इनको हमें इतना ही कुक करना है बस कि थोड़े से टमाटर हल्के से सौगी सौगी हो जाएं, थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। तो इनको जल्दी से पकाने के लिए मैं इस पर लगा देती हूँ ढक्कन, ताकि ये फटाफट से पक जाएंगे। और अभी मैं इसमें सॉल्ट नहीं डाल रही हूँ, बाद में ही डालूंगी। आप चाहें तो सॉल्ट डाल सकते हैं इस समय। ये देखिए फ्रेंड्स, टमाटर बिल्कुल अच्छे से नरम पड़ चुके हैं, ये देखिए। तो बस अब मैं गैस बंद कर दूंगी और इसको हमें बिल्कुल अच्छे से ठंडा करना है क्योंकि हमें इसका जो है ग्रेवी बनानी है, वरना मिक्सी का ढक्कन खुल जाएगा जब हम ग्रेवी बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हो चुका है ठंडा बिल्कुल हमारा मिक्सचर पूरा। और इसको मैं डाल रही हूँ ब्लेंडिंग जार में और अच्छे से इसको बढ़िया फाइन पेस्ट बना लेंगे हम। तो चलिए ढक्कन लगा लेते हैं और बना लेते हैं इसका फाइन पेस्ट। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बढ़िया से मैंने अच्छे से पेस्ट बना लिया इसका और ये बहुत ही बढ़िया इसमें से महक भी आ रही है। और साथ ही हम लेंगे एक कप दही, लेकिन इस दही को हम पहले अच्छे से फेंट लेंगे ताकि जब हम इसको ग्रेवी में डालेंगे तो इसके लम्ब्स नहीं पड़ेंगे, वरना क्या है उस समय जब हम ग्रेवी में डालते हैं तो दही अक्सर जो है फट जाता है। तो पहले से इसको हम फेंट लेंगे। अब मैं बिल्कुल वही कढ़ाई काम में ले रही हूँ, हल्का सा टिश्यू पेपर से पोंछ लिया है मैंने इसको। अब डालूंगी इसके अंदर मैं वन सर्विंग स्पून ऑयल और अब ये ऑयल गरम कर लिया मैंने, इसमें डाल रही हूँ मैं ये आधा चम्मच हींग। बिल्कुल लो फ्लेम करनी है आपको। और साथ ही इसमें डाल रही हूँ मैं तीन तेज़पात और दो छोटी इलायची फ्लेवर के लिए। बिल्कुल लो फ्लेम करनी है आपको, मैं फिर से बता रही हूँ, वरना हम जो इसमें अभी इस समय सूखे मसाले डाल रहे हैं वो सब जल जाएंगे। अब डालेंगे हम इसके अंदर वन फोर टेबल स्पून हल्दी powder, one table spoon salt या नमक स्वादानुसार, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और अब डालेंगे वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। अरे भाई, हम कश्मीरी दम आलू बना रहे हैं तो लाल मिर्च तो हम कश्मीरी वाली ही डालेंगे ना। एक तो ये तीखी कम होती है और इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा हमारी ग्रेवी का। सूखी लाल मिर्चें भी मैंने इसीलिए डाली थी, उससे भी बहुत ही बढ़िया कलर आता है ग्रेवी का। अब इसमें डाल लेती हूँ पानी ताकि इसका जो टेम्परेचर एकदम डाउन हो जाए, क्योंकि हमें इसमें डालना है अब दही। बस अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम मैंने लो रखी है अभी भी। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा कलर आया है। इसीलिए हमेशा सूखे मसाले पहले तेल में डाल लीजिए तो ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आता है। अब डालेंगे दही और अब आपको क्या करना है, बहुत तेज़ी से काम करना है। जल्दी जल्दी इसको घुमाइए, फ्लेम लो रखिए और जल्दी जल्दी इसको मिक्स कर लीजिए, वरना क्या होगा, दही ये फट जाएगा। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कहीं से भी आपका दही नहीं फटेगा। ये देखिए कितनी बढ़िया ग्रेवी है, दही बिल्कुल नहीं फटा है। अब इसको हम पकाएंगे थोड़ी सी देर के लिए और ये कलर भी बहुत ही अच्छा लग रहा है इसका। पहले हम डालेंगे इसके अंदर हमने जो बनाया था ना वो मसालों वाला जो पेस्ट, वो हम इसमें डाल लेंगे।
इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये जो सब्ज़ी बनने वाली है ना, यकीन मानिए आपको घर में सब लोग इतनी तारीफ़ करेंगे। अब इसका ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पर हम लगभग इसको पाँच से सात मिनट पकाएंगे ताकि इसके छींटे नहीं उछलें। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी ग्रेवी पक चुकी है, इसने तेल भी छोड़ दिया है ऊपर। बस अब हमें क्या करना है, जो हमने डीप फ्राई किए थे आलू, ये हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, ये आलू तो इतने टेस्टी लग रहे हैं, मेरा तो मन हो रहा है ये आलू ऐसे ही खा लूँ मैं। अब इसको हम कर लेंगे पहले अच्छे से मिक्स। अब जो आलू की जो बची हुई कुकिंग है ना, वो अब होने वाली है और बहुत अच्छे से पकाना है क्योंकि ये साबित आलू हैं तो पकाने के लिए हमें टाइम चाहिए थोड़ा, तो इसके लिए मैं इसमें पानी डाल रही हूँ ताकि ये सब्ज़ी नीचे से लगेगी नहीं, क्योंकि ये थिक ग्रेवी है। अब इसको लगा देंगे हम वापस ढक्कन, क्योंकि ये ग्रेवी जो इस तरह की होती है ना थिक वाली, इसके छींटे बहुत ज़्यादा उछलते हैं और सारी गैस <laughs> गंदी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए, लगभग 10 से 12 मिनट मैंने इसको पकाया है और बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाया है और हमारी सब्ज़ी हो चुकी है बढ़िया से तैयार और ये बहुत ही बढ़िया महक आ रही है इसमें से और कलर वगैरह भी सब बहुत ही अच्छा आया है। चलिए अब इसमें डाल लेते हैं आखिरी इंग्रेडिएंट हमारा, और वो है गरम मसाला। इसके बिना तो सारी सब्जियां अधूरी रहती हैं। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला डाल दिया है मैंने। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी सब्ज़ी पूरी कंप्लीट हो चुकी है। तो सर्व करने से पहले एक बार आप ज़रूर चेक कर लें कि आलू अच्छे से गले हैं या नहीं, वरना फिर क्या होगा, बाद में फिर उसको फिर से पकाना पड़ेगा। देखिए कितना अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं आलू, बहुत ज़्यादा गर्म है हालांकि ये, पर फिर भी मैं आपको एक बार हाथ से तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितने बढ़िया से सॉफ्ट हो गए आलू, जिसका मतलब हमारी सब्ज़ी बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। तो बस अब देर किस बात की, सभी लोग इंतज़ार कर रहे हैं घर में, गैस बंद कर देते हैं और इसको हम सर्व करते हैं। सभी को बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इस सब्ज़ी की। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी हो चुकी है तैयार, गर्मा गर्म कश्मीरी दम आलू आ रहा है ना आपके भी मुंह में पानी इसको देख करके। देखते ही रहेंगे या फिर बाज़ार भी जाना है कि नहीं, इसके लिए सामग्री जुटाने के लिए इसको गार्निश कर लेते हैं लास्ट में हरा धनिया पत्ता से। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे गर्मा गर्म कश्मीरी दम आलू रेडी हैं खाने के लिए। ये देखिए कितनी लजीज लग रही है ना, एकदम ढाबा स्टाइल में कश्मीरी दम आलू। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, बाकी ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अब आप इसको एंजॉय कीजिए पराठे के साथ, रोटी के साथ, बटर नान, तंदूरी रोटी, किसी भी चीज़ के साथ इसको आप एंजॉय कर सकते हैं। मज़ेदार सब्जी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। आपने मेरे किचन के वीडियो को बहुत ही पसंद किया, उसके लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। फिर मिलूंगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।